बेसिक स्कूलों में शिक्षक भर्ती की प्रतीक्षा कर रहे शिक्षक पात्रता परीक्षा (टीईटी) व केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा (सीटीईटी) प्रशिक्षित बेरोजगारों ने अपनी मांग तेज कर दी है। पंद्रह दिन में भर्ती विज्ञापन निकालने के लिए मुख्यमंत्री को पत्र भेजा है। प्रदेश में आसन्न विधानसभा चुनाव के मद्देनजर भर्ती फंस न जाए, इसलिए प्रक्रिया जल्द शुरू किए जाने की मांग रखी है। सीएम को भेजे पत्र में लिखा है कि बेसिक शिक्षा के स्कूलों में पिछले तीन साल से कोई भर्ती नहीं निकाली गई है। ऐसे में बेरोजगारों की संख्या हर साल बढ़ती जा रही है। अकेले डिप्लोमा इन एलीमेंट्री एजूकेशन डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षित बेरोजगारों की बात करें तो संख्या पाँच लाख से ज्यादा है। प्रशिक्षित बेरोजगार पंकज मिश्र ने कहा है कि बेरोजगारों में bachelor of education BEd certificate teacher CT प्रशिक्षितों की संख्या को जोड़ दिया जाए तो संख्या दस लाख से भी ज्यादा पहुँच गई है। कहा है कि शिक्षक और छात्र के अनुपात में शिक्षकों की रिक्तियों का आकलन करने के लिए सरकार ने तीन सदस्यीय कमेटी गठित की है, लेकिन जिस रफ्तार से आकलन किया जा रहा है उससे भर्ती के प्रदेश विधानसभा चुनाव में फंसने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। अभी तक कमेटी में रिक्ति संबंधी आकलन रिपोर्ट प्रस्तुत नहीं की है। मुख्यमंत्री से मांग की है कि सरकार यह सुनिश्चित करे कि चुनाव के पहले भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी, तभी बेरोजगारों का भला हो सकेगा। उल्लेखनीय है कि प्रशिक्षित बेरोजगारों के अलावा दूसरे सैकड़ों बेरोजगार युवा यूपी लोक सेवा आयोग और दूसरे चयन आयोग से भर्ती परीक्षा नहीं होने के खिलाफ लंबे समय से पत्थर गिरजाघर पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। उनका कहना है कि भर्ती नहीं होने से वे ओवरेज होते जाएँगे और नौकरी के बिना परेशानी झेलते रहेंगे। ये बेरोजगार युवा मुख्यमंत्री के अलावा प्रधानमंत्री को भी पत्र भेज चुके हैं।